हेलो दोस्तों, मैं Dr.Imtiyaz और आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं CBC blood test report को घर पर किस तरह से पढ़ा जाता है। और मैं आपको बता दूं, इस वीडियो को देखने के बाद में आपको ये समझ आएगा कि ये टेस्ट क्यों कराया जाता है और इस टेस्ट के ज़रिए कौन-कौन से बीमारी का पता लगाया जा सकता है। आप जब इस वीडियो को कंप्लीट देख लेंगे तो आपके सारे कन्फ्यूज़न जो हैं वो बिल्कुल दूर हो जाएंगे। तो इस वीडियो को एंड तक देखना ना भूलें। तो आइए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए, CBC report के ज़रिए हमें पता चलता है रेड ब्लड सेल्स के बारे में, वाइट ब्लड सेल्स के बारे में, प्लेटलेट्स के बारे में। तो अब हम एक रिपोर्ट उठा लेते हैं, सीबीसी की रिपोर्ट। तो ये रही एक रिपोर्ट और इसके ज़रिए अब हम सीबीसी की पूरी डिटेल में जानकारी हासिल करेंगे। तो इसमें हम सबसे पहले लेंगे आरबीसी, जिसको बोला जाता है रेड ब्लड सेल्स, और ये ब्लड में ऑक्सीजन को कैरी करने का काम करती है। मतलब ये ऑक्सीजन को हमारी बॉडी में एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम करती है। तो आरबीसी की नॉर्मल रेंज कितनी होती है? ये एक मेल मतलब पुरुष के अंदर 4.7 से लेके 6.1 मिलियन सेल्स पर माइक्रोलीटर होती है। और एक फीमेल के अंदर, एक महिला के अंदर इसकी नॉर्मल रेंज जो होती है वो 4.2 से लेके 5.4 तक रहती है। जब ये आरबीसी एक नॉर्मल वैल्यू से कम हो जाती है, जब इनकी संख्या रिपोर्ट में आपको कम मिलेगी नॉर्मल से, तो इसको एनीमिया माना जाता है। एनीमिया मतलब खून की कमी, इसको समझा जाता है। और जब ये आरबीसी की संख्या नॉर्मल वैल्यू से ज़्यादा हो जाती है, मतलब कि आरबीसी की संख्या ज़्यादा बढ़ जाती है, तो उसको पॉलीसाइथीमिया बोला जाता है। और ये पॉलीसाइथीमिया जो होता है ज़्यादा एक्सरसाइज करने वाले लोगों में बढ़ सकती है, ज़्यादा लंबे समय से स्मोकिंग करने वाले लोगों में आरबीसी बढ़ी हुई मिल सकती है, या ज़्यादा ऊंचाई पर पहुंचने वाले लोगों में भी इसकी संख्या बढ़ी हुई मिल जाती है। अब हम इससे आगे देखेंगे रिपोर्ट में एचबी, मतलब कि हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन को शॉर्ट में एचबी लिखा जाता है। तो इसकी नॉर्मल रेंज जो एक, एक मेल मतलब पुरुष के अंदर मिलेगी आपको, वो मिलेगी 13.5 से लेके 17.5 ग्राम पर डेसीलीटर, मतलब कि साढ़े तेरह ग्राम से लेके साढ़े सत्रह ग्राम तक एक पुरुष के अंदर इसकी नॉर्मल वैल्यू मानी जाती है। और एक महिला के अंदर, एक वुमेन के अंदर 12 से लेके साढ़े पंद्रह ग्राम पर डेसीलीटर इसकी वैल्यू नॉर्मल मिलती है। जब ये नॉर्मल से कम आपको मिलेगी संख्या हीमोग्लोबिन की रिपोर्ट के अंदर, तो इसको एनीमिया कहा जाता है, खून की कमी कहा जाता है। और मैं आपको बता दूं, आरबीसी के कुछ और पार्ट होते हैं, जैसे एमसीवी हो गया, एमसीएच हो गया, एमसीएचसी हो गया, तो इनके बारे में अब हम जानकारी हासिल करेंगे। जब आपकी रिपोर्ट में एन एमसीवी मिलेगा, एमसीवी, ये रहा रिपोर्ट में एमसीवी, तो देखिए ये, ये रेड ब्लड सेल्स के साइज़ को और वॉल्यूम को बताता है एमसीवी, और इसकी नॉर्मल वैल्यू होती है 80 से 100 के बीच में।
जब ये एमसीवी आपको बढ़ा हुआ मिलेगा तो ये विटामिन बी ट्वेल्व की कमी को बताता है, और जब ये एमसीवी आपको नॉर्मल वैल्यू से कम मिलेगा तो ये आयरन की कमी को बताता है। अब इससे नीचे हम बात करेंगे एमसीएच के बारे में। अब एमसीएच की नॉर्मल रेंज होती है साढ़े सत्ताईस से लेके तैंतीस पॉइंट टू यहाँ तक इसकी नॉर्मल रेंज रहती है। और जब एमसीएच की नॉर्मल वैल्यू से इसकी संख्या कम मिलती है तो इसके कम होने पर आयरन की कमी माना जाता है। अब हम बात करेंगे एमसीएचसी के बारे में। तो इसकी नॉर्मल रेंज जो होती है वो मिलेगी आपको तैंतीस पॉइंट फोर से लेके पैंतीस पॉइंट फाइव ग्राम पर डेसीलीटर तक, और इसकी कमी होने पर आयरन की कमी इंडिकेट होती है और साथ में थैलेसीमिया को भी इंडिकेट किया जाता है जब एमसीएचसी की वैल्यू नॉर्मल वैल्यू से कम संख्या आपकी रिपोर्ट में मिलती है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे एचसीटी, मतलब कि इसको बोला जाता है हेमाटोक्रिट। और एक मैं आपको बता दूं जो एचसीटी होता है हेमाटोक्रिट होता है, ये हेमाटोक्रिट जितनी भी ये ब्लड हम एक ये जितना भी ब्लड लिया जाता है एक वायल के अंदर, तो ये इसमें आरबीसी का परसेंटेज देखा जाता है और इसका नॉर्मल वैल्यू से कम होना एनीमिया को बताता है। अब जो ये एचसीटी की नॉर्मल वैल्यू होती है एक पुरुष के अंदर 41% से लेके 50% तक रहती है, और एक वुमेन महिला के अंदर 36% से ले, लेकर 44% तक इसकी नॉर्मल रेंज रहती है एचसीटी की। और जब इसकी वैल्यू कम होती है, जो मैंने आपको अभी बताया कि नॉर्मल वैल्यू से जब इसकी संख्या कम मिलेगी तो ये एनीमिया को बताता है। अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं इससे अगली रिपोर्ट में, देखिए W B C, W B C white blood cells, ठीक है। और मैं आपको बता दूं इसकी जो नॉर्मल एक रेंज होती है वो रहती है चार हज़ार से ग्यारह हज़ार पर क्यूबिक मिलीमीटर। और मैं आपको बता दूं जब ये हमारी बॉडी में कम हो जाती है, जब ये रिपोर्ट में नॉर्मल वैल्यू से कम हो जाती है, तो ये वायरल इन्फेक्शन में, मलेरिया में, डेंगू में, टाइफाइड में, इनमें इसकी संख्या कम देखने को मिलती है। और जब इनकी संख्या डब्ल्यूबीसी की रिपोर्ट के अंदर ज़्यादा होती है नॉर्मल वैल्यू से, तब ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन को, नमूनिया को या यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जैसी बीमारियों में बढ़ जाती है। और मैं आपको बता दूं W B C white blood cells के कुछ पार्ट्स होते हैं, न्यूट्रोफिल्स हो गए, लिम्फोसाइट्स हो गए, मोनोसाइट्स हो गए।
इसिनोफिल्स हो गए, बेसोफिल्स हो गए, तो इनके बारे में भी अब हम थोड़ा सा जान लेते हैं। तो इसमें पहले नंबर पर हम लेंगे न्यूट्रोफिल्स। देखिए बैक्टीरियल इन्फेक्शन में ये बढ़ जाते हैं और इसको न्यूट्रोफिलिया बोला जाता है। जब इनकी संख्या कम हो जाती है तो इसको न्यूट्रोपीनिया बोला जाता है और ये वायरल इन्फेक्शन में, कीमोथेरेपी, इस तरह में ये कम भी देखने को मिलती हैं, जिसको न्यूट्रोपीनिया बोला जाता है। अब इससे नीचे हम बात करेंगे लिम्फोसाइट्स के बारे में। देखिए जब भी कोई एक्यूट इन्फेक्शन बॉडी में और शरीर में बनता है, एक्यूट इन्फेक्शन जो जल्दी जल्दी होने वाला इन्फेक्शन, जो जल्दी में ही वो इन्फेक्शन बॉडी में होता है, तो उस टाइम में क्या होता है कि ये इनकी लिम्फोसाइट्स की संख्या बढ़ जाती है। अब ऐसा हो सकता है वायरल हेपेटाइटिस में हो सकता है, टीबी जैसी बीमारियों में ऐसा देखने को मिल जाता है जिसमें लिम्फोसाइट बढ़ जाती हैं। और हम यहाँ पर बात करेंगे मोनोसाइट्स की। देखिए ये बढ़ते हैं किसी क्रोनिक डिसीज़ में, मतलब किसी पुरानी डिसीज़ में ये जो लंबे समय से बीमारी चलती आ रही है तो उसमें ये मोनोसाइट जो होते हैं बढ़े हुए मिल सकते हैं, जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस में ये मोनोसाइट बढ़े हुए आपको मिल सकते हैं। अब बात करेंगे इसिनोफिल्स की, ये भी बढ़ जाते हैं और ये बढ़ जाते हैं पैरासाइटिक इन्फेक्शन में बढ़ सकते हैं, अस्थमा मतलब दमे की बीमारी में भी बढ़े हुए मिल सकते हैं और कोई भी एलर्जिक रिएक्शन में ये आपको इसिनोफिल्स बढ़े हुए मिल सकते हैं। अब हम यहाँ पर बात करेंगे बेसोफिल्स की। देखिए ये ल्यूकेमिया, लिम्फोमा जैसी बीमारी में आपको बढ़े हुए मिल सकते हैं। अब हम लास्ट में यहाँ पर बात करेंगे प्लेटलेट्स की। देखिए एक नॉर्मल रेंज जो होती है प्लेटलेट की वो होती है डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख के बीच में। अब ये प्लेटलेट कहाँ पर कम मिलती हैं? देखिए आपको मलेरिया में कम मिल सकती हैं, डेंगू में कम मिल सकती हैं, टाइफाइड में, वायरल इन्फेक्शन आदि, इस तरह की बीमारियों में प्लेटलेट आपको कम मिल सकती है। ये संख्या कुछ बीमारियों में बढ़ी हुई भी मिल सकती है, वो हो सकता है हीमोरेज में हो सकता है, फ्रैक्चर में ऐसा हो जाता है, इंजरी को चोट लगी है वहाँ पर ऐसा हो जाता है, ऑपरेशन के बाद में भी ऐसा देखने को मिल जाता है कि जिसमें प्लेटलेट की संख्या बढ़ जाती है। तो दोस्तों ये थी मेरी एक video CBC blood test report के ऊपर, और उम्मीद करता हूँ आपको मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.